Hi guys, good evening. कैसे हैं सब बच्चे? Welcome to Unacademy. मेरा नाम है Seep Pahuja and I am a biology educator in NEET UG category and welcome to this preparation series for NEET 2024 जो हम इस साल कर रहे हैं बिल्कुल लाइव फॉर्मेट में, हर चीज को अच्छे से एनसीईआरटी बेस्ड डिटेल करते हुए। आज बेटा जी इस चैप्टर का आखिरी दिन है। देखो मैंने एक चीज आपको हमेशा बताई है कि it doesn't matter how many students और विद how much effort और with how much energy do you start, it matters कि कौन फिनिशर है। ये गेम वो नहीं जीतेगा जो शुरू करेगा। शुरू तो बेटा 21 लाख 22 लाख बच्चे करते हैं, है ना। एट्थ क्लास से उनसे पूछ लो क्या बनना है, डॉक्टर बनना है। नाइन्थ में डॉक्टर, इलेवेंथ में तो अलग ही जोश है, डॉक्टर बनना है, कोचिंग लेंगे, बढ़िया करेंगे। लेकिन बेटा आते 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 सारे बच्चे जो डॉक्टर बनने का एम रखते हैं वो सब नहीं बन पाते हैं। वाई? बिकॉज बेटा they had energy to start this preparation but they did not have energy to complete it. Finisher बेटा हमें चाहिए, यहाँ पर हमें स्टार्टर नहीं चाहिए, ठीक है। गेम में जब आप क्रिकेट देखते हैं, आजकल यार वर्ल्ड कप स्टार्ट हो चुका है एंड क्रिकेट का तो अलग ही फीवर है। जब आप क्रिकेट देखते हैं तो आपको पता है कि ओपनर्स की कितनी वैल्यू होती है, कि अच्छी ओपनिंग हुई हो तो मैच थोड़ा सा आगे आसान हो जाता है। लेकिन बेटा अगर अच्छी ओपनिंग हुई है चाहे नहीं हुई है, मैच असल में जितवाते बेटा फिनिशर्स हैं, जो फोर्थ फिफ्थ नंबर पे आ रहे हैं या फिर जो बॉलिंग कर रहे हैं, they are the one who will be responsible for actual win of the match. Same happens in your preparation बेटा। ओपनिंग आपने जितनी अच्छी की है बहुत बढ़िया है, जिसने अच्छी की है उसका ये टाइम थोड़ा स्मूथली बीत रहा होगा, लेकिन जिसने अच्छी नहीं भी की वो भी बेटा अपना आगे वाला टाइम ठीक कर सकता है। मैच में बेटा आखिरी छक्का मैटर करता है, आखिरी ओवर मैटर करता है। वैसे ही बेटा आखिरी तुम्हारी ये छह महीने की मेहनत बहुत क्रूशियल है। तुम पहले कितनी अच्छी ओपनिंग कर लो, बाद में बेटा सबको कैच करा करा के आउट हो जाओ, कोई फायदा नहीं होगा, है ना। आपने जितनी अच्छी ओपनिंग की है उससे बेहतर आप ये एंडिंग करेंगे, राइट। वैसे बेटा जब चैप्टर शुरू होता है तब तो हमें बहुत भर भर के एनर्जी आती है कि यार आज पढ़ते हैं चैप्टर, आज करते हैं चीज। लेकिन जब चैप्टर खत्म हो रहा होता है, सीरीज खत्म हो रही है, आज हमारी शिखर सीरीज का भी आखिरी दिन है। Let me tell you guys, today is the last day for Shikhar series. हाँ, अब बेटा जी शिखर में कोई लाइव क्लास नहीं आएगी। <coughs> तो सीरीज शुरू तो बेटा हमने करी थी 5000 बच्चों से, more than 5000, around 5500 students they were live in our first class. But it doesn't matter कि पहली क्लास में कितने आए थे। मेरी क्लास में बेटा 12000 बच्चे बैठे, 15 ही बैठे हैं, और शिखर की स्टार्टिंग तो बेटा हमने 55 से की थी।
इट मैटर्स कि कौन फिनिश करता है इसको। फिनिशर, अब मुझे नहीं पता आप में से कौन है जो फर्स्ट क्लास से, डे वन से, जब सेल शुरू किया था, डे वन से बेटा जी इस सीरीज में जुड़े हुए हैं। अगर बेटा जी आप इस सीरीज में डे वन से जुड़े हुए हैं, then you are the one जो एक्चुअल में इस असली रेस को फिनिश करने वाले हैं। Don't worry guys, I am not not going anywhere. मैंने बोला था इस पूरी जर्नी में बहुत सारी चीजें आएंगी, नाम नए नए आएंगे, हम नए नए शिखर को चूज करेंगे, ट्रेंडिंग चीजों को यूज करेंगे, लेकिन आपकी preparation नहीं रुकेगी। शिखर का आज आखिरी दिन है, that doesn't mean कि आपकी preparation रुक गई है, वो वैसे ही चलेगी, इनफैक्ट उससे बेहतर स्पीड से चलेगी। और सीरियसली मैं भी, आप भी इसमें लगने वाले हैं, क्योंकि अब मैं चीजें आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल करने वाली हूँ। अब ये आसान नहीं है, अब नंबर लेना बेटा आसान नहीं कर दूंगी मैं कि हाँ क्लास हो रही थी, आ रहे थे, कर रहे थे। अब क्लास लगाने के साथ साथ तीन चार चैलेंज मैं आपको और देने वाली हूं, और वो क्या चैलेंज होंगे वो आपको पता चलेंगे बेटा कल की क्लास में। Yes, now this shikhar is getting converted into a more harder form with 75 day hard challenge, है ना। देखते हैं उसको कौन लेता है, कितने बच्चे करते हैं, क्योंकि यार ओपनिंग जितने भी बच्चों ने की फिनिश नहीं कर पाए उतने। अब देखते हैं इसकी ओपनिंग कितने बच्चे करते हैं और कितने इसको फिनिश करते हैं। लेकिन मैं प्रॉमिस करती हूँ बेटा, अगर तुम वो पूरा कर लोगे तुम्हें कोई रोक ही नहीं सकता, क्योंकि the things that I am going to tell you वो आपकी हैबिट में आने वाली हैं। और एक बारी पचहत्तर दिन, पचहत्तर दिन कितने होते हैं, लेस देन थ्री मंथ्स होते हैं, वो आपकी हैबिट में आ गई तो यार अगले छह महीने तुम उसी हैबिट को कैरी ऑन करते हुए चलोगे और उसी हैबिट से हम लोग नीट क्रैक करने वाले हैं। यस मेरे बच्चों, देखते हैं यार कौन लेगा, देखते हैं कौन लेगा। आप टेंशन मत लीजिए बेटा, शिखर खत्म हो रहा है लेकिन preparation थोड़ा खत्म हो रही है, मैं थोड़ा कहीं जा रही हूँ। पिछले दस साल से बेटा मैं यही हूं, पहले ऑफलाइन था फिर ऑनलाइन है, साढ़े तीन साल से ऊपर हो गया मुझे एक ही कंपनी में इस ऑनलाइन platform पे, जिससे मैंने इतने सारे रिजल्ट निकाले हैं। तो मैं आपको छोड़ के बेटा बीच में कभी ऐसी गुस्ताखी भी नहीं करूंगी कि I will ever go for my personal benefit, right. चलिए आगे चलते हैं बेटा हम लोग drugs एंड Alcohol Abuse पे। तो फिनिशर बने, बढ़िया, शिखर सीरीज का फिनिश करना, भोग डालना तो बनता है। तो एक बारी बेटा जी सब बच्चे आ गए तो session को लाइक करते हैं। यस कम ऑन, फटाफट से लाइक कर दो। Yes I am looking at the comments, come on guys, like कर दीजिए। सरप्राइज बेटा कल रिवील होगा, tomorrow we are going to reveal the surprise. And कल वाले सरप्राइज में बेटा जी हम लोग काफी मुश्किल करने वाली है तुम्हारी preparation. कहीं तुम मुश्किलों से भागते तो नहीं हो, हैं, डरते तो नहीं हो? कल डर सामने आ जाएगा। कल नहीं परसों मैं एक क्लास लूंगी, कल तो एक लॉन्च है, परसों मैं एक सेपरेट क्लास लूंगी आपको बताते हुए कि यार कैसी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं आपकी।
घबराओगे तो नहीं? हाँ आ सकते हैं, भैया आएंगे, बिल्कुल आ सकते हैं। <laughs> वो तो बेटा असल वाला चैलेंज है, वो फिर रोज क्लास लेने का चैलेंज नहीं है। मैं बहुत चीजें आपको बताने वाली हूँ एंड अपने सारा एक्सपीरियंस मैं उसमें डालने वाली हूँ कि बच्चों की कौन सी आदत है जो उनको सच में विनर बनाती है एंड बच्चों की वो कौन सी आदत है जो उनको इस चीज से दूर लेकर जाती है। So I hope you all will support, you all will take that challenge. और उस चैलेंज को हम हर दिन पूरा करने वाले हैं। सिर्फ आप नहीं करेंगे, मैं आपके साथ करूंगी। So do not worry, you are not alone in this. अगर मैं आपको पढ़ाई कराती हूँ, अगर मैं आपको biology की तैयारी कराती हूँ, तो मैं आपको लाइफ के लेसन्स भी उतने ही देती हूँ जो आपको सिर्फ छह महीने नहीं, सिर्फ मेडिकल कॉलेज तक नहीं, आपकी ताउम्र आपको याद रहेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसमें से सबसे बड़ा लेसन तो यार ये डिसिप्लिन है, है ना? सबसे बड़ा लेसन तो डिसिप्लिन है। यस, इलेवेंथ तो स्टार्ट, हाँ ये भी बात है, इलेवेंथ स्टार्ट करेंगे। <laughs> सब करेंगे बेटा। I am your one stop solution for biology, starting from living world till environmental pollution. ऐसा कौन सा चैप्टर है जो मैंने आज तक आपको डिटेल में नहीं कराया? जो बच्चे पुराने वो जानते हैं, लिविंग वर्ल्ड से लेकर पोल्यूशन तक सब डिटेल में भी कराया है, सब वन शॉट में भी कराया है, सब फास्ट ट्रैक में भी कराया है। तो यार अगर मैंने पिछले साल बच्चों का हाथ नहीं छोड़ा तो आपका कैसे छोड़ दूंगी? तो तुम टेंशन मत लो, आगे पीछे करके everything will be covered, not once, twice, thrice, बहुत बारी हम लोग करने वाले हैं। पेपर से पहले तो पूरा बायो हम एक साथ करते हैं। So get set ready. Yes, हाँ राम राम कल बोलेंगे, आज नहीं बोलेंगे। <laughs> यस <coughs> शुरू करें। यस, तो चलो बेटा आज हमने बात करनी है drugs एंड Alcohol Abuse. सबसे पहले आप एक वर्ड जानते होंगे जिसका नाम है यूज। यूज होता है बेटा किसी भी चीज को यूज करना, simple, that is called as use. लेकिन यहां पे हमने यूज नहीं डाला, यहां पर हमने क्या डाल दिया है, एब्यूज। एब्यूज होता है किसी भी चीज को जो कि काम की थी, जो कि काम की थी, जिसको तुम्हें यूज करना था, लेकिन अगर आप उसको गलत डोजेज में, गलत क्वांटिटी में, गलत समय पर बिना प्रिस्क्रिप्शन के लेंगे तो यार वो यूज नहीं, वो क्या बन जाएगा, एब्यूज बन जाएगा। तो चीजें किसके लिए थी? ये सारी चीजें दवाइयां थी, they were meant for your use. लेकिन बेटा जब इनका मिस यूज किया गया, जब इनको गलत डोजेज में, अब डॉक्टर ने बोला कि तीन दिन में एक गोली लेनी है, लेकिन आप एक दिन में तीन गोली ले लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, उसका एब्यूज, है ना जी। गलत समय पर ले लेंगे, एक गोली लेने के लिए बोला था, आपने थर्टी पिल्स ले ली, तो यार क्या हो जाएगा, एब्यूज। तो आज हम पढ़ने वाले हैं उन Drugs को which were meant for use, जिनको यूज भी किया जाता है मेडिसिन में कहीं ना कहीं, लेकिन अंडर supervision, under doctor's advice, under doctor's prescription. लेकिन अगर कोई आदमी डॉक्टर से बिना पूछे उन्हीं चीजों को गलत क्वांटिटी में यूज करेगा, गलत समय पर यूज करेगा, गलत डोजेज में यूज करेगा, तो वो चीज क्या बन जाएगी, आपकी अब्यूज बन जाएगी। तो आज हम इन्हीं Drugs के बारे में बात करेंगे जिनका अब्यूज हो रहा है। अब्यूज होने पर वो आपके बॉडी के कौन से पार्ट्स को इंपैक्ट कर रहे हैं, इंपैक्ट करने के बाद क्या वो आपको खुशी की फीलिंग दे रहे हैं या फिर आपको बिल्कुल लो कर दे रहे हैं, और बेटा जी आपने उस अब्यूज को किया कैसे, क्या आपने इंजेक्शन लगाया, क्या आपने उसको ओरली लिया, क्या आपने उसका, उसको स्नॉट किया यानी कि नाक से लिया उसको, या फिर आपने उसको इनहेल किया। ये सारे मोड ऑफ यूज को भी हम इसमें बात कर रहे होंगे। लेकिन मैं आपको आज एक चेतावनी देना चाहती हूँ, ये जितनी भी चीजें हम पढ़ेंगे, जिस जिस ड्रग का अब्यूज हो रहा है वो ड्रग बेटा आपको आज पता चल गई है तो इस नॉलेज को पॉजिटिवली यूज करना है, अपने बाकी दोस्तों तक भी फैलाना है कि यार ये चीज मैंने पढ़ी हुई है, ये मेरी बॉडी के लिए अच्छी नहीं है, तुझे नहीं करनी चाहिए, तुझे भी नहीं करनी चाहिए। आप मतलब हार्बिंगर बने इस चीज का कि यार जो knowledge being a medical student मैं गेन कर रहा हूं, ये नहीं कि मैं उसे अपने पे ही अप्लाई कर लूं, मैं बाकियों को भी रोकूं जो आपके मित्रगण हैं, कॉमर्स के हैं, नॉन मेडिकल के हैं, आर्ट्स के हैं। तो आज ये सब प्रॉमिस करेंगे कि ये सब सीखने के बाद हम सबको एजुकेट करेंगे, राइट। हमारा कर्तव्य बनता है being a medical student, doctor बन के तो आप करेंगे ही करेंगे, लेकिन आज भी आप एज अ मेडिकल स्टूडेंट भी बहुत लोगों को गाइड कर सकते हैं इस नॉलेज के द्वारा। ठीक है जी, यस, चलिए शुरू करते हैं। तो आज किस किस ड्रग के बारे में बेटा जी हमने बात करनी है। एक तो हम नॉर्मल Drugs जो दवाइयां होती हैं उनके बारे में बात करेंगे, देन हम अल्कोहल के बारे में बात करेंगे स्पेसिफिकली, और देन हम स्मोकिंग के बारे में बात करेंगे जो कि आज के टाइम पर फूफू कितना बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है। तो Drugs के बारे में बात करते हैं। So let us talk about abuse. किसी भी चीज को गलत क्वांटिटी में लिया जाए तो वो क्या बन जाएगी, अब्यूज बन जाएगी। अब्यूज में सबसे पहले किसका अब्यूज बेटा जी हुआ है, पहले मैं आपको एक डब्बा बना के सारा समझा देती हूँ। डब्बा बनाने के बाद हम हर चीज को थोड़ा थोड़ा डिटेल में भी कर लेंगे। तो एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि यार इस चैप्टर में करना कैसे है। तो डब्बे के लिए रेडी एवरीवन? <laughs> तो यहाँ हम लिख रहे होंगे ड्रग का नाम, ठीक है, यहाँ पर हम लिख रहे होंगे इसका रिसेप्टर क्या है बॉडी में, यहाँ हम लिख रहे होंगे कि क्या इंपैक्ट है और हम कैसे इसको अब्यूज करते हैं। आ जाओ मेरे बच्चों, आधा आधे क्वेश्चन तो बेटा आपके इस डब्बे में से बन जाएँगे। So here we are going to write the name of the drug, here we are going to write part of the plant, very important, किस जगह से इसको लिया जाता है, किस पौधे से इसको लिया जाता है। देन वी विल राइट कि ह्यूमन बॉडी में आकर ये किससे बाइंड करेगा, बाइंड्स विद। देन हम बात करेंगे कि यार अफेक्ट कैसे करता है, अफेक्ट एज, एंड देन बेटा जी हम लोग इसमें बात करने वाले हैं, एक मिनट इस वाले डब्बे को मैं थोड़ा बड़ा कर लेती हूँ, about how it is taken. Yes मेरे बच्चों, मोड ऑफ अब्यूज।
Mode of abuse. Yes, ready everyone? Yes, Ketan, Kisan, Vikas, Gaurav, Tanvi, Anushree, हाँ जी, सोशल थॉट्स आ रहे हैं, सारे थॉट्स को बेटा साइड पे रखिए। Class should be very meditative class. Meditative mode क्या होता है? मेडिटेशन होती है कि यार जिस समय मैं कुछ नहीं सोच रहा हूँ, मेरे माइंड में बस एक ही चीज पे फोकस है। वैसे ही बेटा जब आप कक्षा में आए तो एक घंटे के लिए पीपीएफ करके आए, पेन पेपर फोकस लेके आए। पेन और पेपर तो पता नहीं तुम लाते हो कि नहीं लाते हो, डाउनलोड ही करते हो, लेकिन फोकस जरूर लाया करो, चाहे नोट नहीं कर रहे हो लेकिन सुन लो, सुनने से भी बहुत सारी चीजें हल हो जाती हैं। सुन लो, सिर्फ सुन लोगे बहुत कुछ हो जाएगा। चलिए सबसे पहले जो हम ड्रग करने वाले हैं that is going to be opioids. Yes, the first one in the list जो आपको याद करना है, this is going to be opioids. Oh, opioids, ठीक है जी। ये ओपियोइड्स कहां से मिलते हैं? ये ओपियोइड्स आपको मिलते हैं पैपावर सोमनीफेरम, पॉपी प्लांट से मिलते हैं। प्लांट का क्या नाम है? पैपावर सोमनीफेरम। यस, मेरे साथ साथ लिखो, पैपावर सोमनीफेरम। इसका शॉर्ट नेम क्या है? पॉपी। पप्पी नहीं है, पॉपी प्लांट। यस, कौन सा प्लांट है? पॉपी प्लांट। इसके ड्राइड लेटेक्स से मिलता है, पॉपी प्लांट से मिलता है। किस प्लांट, uh, पार्ट से? Again I told you that is, that is going to be latex, latex of poppy plant, यहां से मिल रहा है। हम इसके बारे में डिटेल भी करेंगे बेटा, अभी एनसीईआरटी पर भी जाएंगे, पहले मोटी मोटी चीजें हम यहाँ पर कर लेते हैं। जब बेटा जी ये ओपियोइड्स आपकी बॉडी में जाते हैं तो इनका रिसेप्टर कहाँ है, किस सिस्टम को जाके टारगेट करेंगे? Their receptor lies in, their receptor lies in CNS, central nervous system and gastrointestinal tract. CNS क्या होता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, और जीआईटी क्या होता है? गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। कैसे काम करते हैं यार? ये बॉडी को बड़ा मजेदार एनर्जी में ले आते हैं या फिर ये बॉडी को डिप्रेस कर देते हैं। देखिए ये जो ओपियोइड्स हैं they function as depressant, slow कर देंगे, it will slow down the body function, it will slow down the body function. ठीक है जी, बॉडी के फंक्शन को क्या कर देंगे? स्लो कर देंगे। जिंदगी स्लो मोड में चलने लगेगी, उसके बाद थोड़ी थोड़ी नींद आने लगेगी। यस, कैसे लिया जाता है? They are taken by snorting. वो नाक से लेते ना ऐसे टक टक बना के सीधा अंदर, that is snorting. ठीक है, स्नॉटिंग एंड इंजेक्शन। यस, इसमें हम किस किस को पढ़ रहे होंगे? हम लोग बात करेंगे मॉर्फिन की, हीरोइन की, स्मैक की। वो मैं अभी अगले पेज पे आपको वन बाय वन कराऊंगी। पहले हम ओवरव्यू Drugs का कर लेते हैं कि यार क्या क्या इंपॉर्टेंट है। ओके जी, यस, ओपियोइड्स के बाद आते हैं cannabinoids. Next section is going to be cannabinoids. Okay मेरे बच्चों, Yes, cannabinoids. Cannabinoids बेटा नाम से क्लियर है, इसका जो प्लांट होगा that is going to be cannabis sativa. Different parts of cannabis sativa से बनेगा ये। प्लांट का नाम रखना, याद रखना बहुत जरूरी है बेटा, किस प्लांट से बनते हैं, कैनबिस सटाइवा, ठीक है जी, यस। अब उसके बहुत सारे हिस्सों से बन सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप का है बेटा। Flower tops of this plant, leaves of this plant, resin of this plant, inflorescence of this plant, yes, इन सब हिस्सों से बेटा कैनाबिनॉइड्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप के निकाले जा सकते हैं। इसका रिसेप्टर कहाँ है बेटा जी? इसका रिसेप्टर प्रेजेंट है आपके ब्रेन में, यानी कि जब ये लोगे तो सीधा टारगेट पहला किसको जाएगा, कौन रिसीव करेगा इसको, आपका ब्रेन रिसीव करेगा। किसको अफेक्ट करता है? आपके हार्ट को, क्योंकि ब्रेन में बेटा जी सेंटर है, कार्डियक सेंटर है, ब्रेन में सेंटर है रेस्पिरेटरी सेंटर, तो जाकर सीधा बेटा जी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे, कार्डियो वास्कुलर लिख रहे हो मेरे साथ साथ, सिस्टम पर इंपैक्ट करता है। कैसे लेते हैं इसको? जनरली इनहेलेशन से लेते हैं, इनहेल करेंगे, ओरल इंजेक्शन। बेटा आपने सुना होगा गांजा, हशीश, मारिजुआना, ये सब क्या है? कैनाबिनॉइड्स है, ठीक है। चरस, ओरल इंजेक्शन। अभी मैं आपको शॉर्ट में लिखवा रही हूँ, उसके बाद डिटेल भी करेंगे हर एक की, डोंट वरी। ये एक तरीके से ऐसा टेबल बन रहा है जिसको तुम लास्ट में रिवाइज करके जाओगे कि Drugs करने हैं, फटाफट से ये वाला टेबल जरूर देख लेना है, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से मोस्ट प्रोबेबली बनने के चांसेस हैं। देन बेटा जी आपके पास आते हैं कोका एल्कलॉइड्स, कोका एल्कलॉइड्स, ठीक है जी, किससे बनेंगे? एरिथ्रोजाइलम कोका, एरिथ्रोजाइलम कोका, ठीक है, प्लांट का नाम है एरिथ्रोजाइलम कोका। कहां से, किस पार्ट से बनेंगे? इसकी पत्तियों से बनेंगे। किससे जुड़ेगा? देखिए बेटा जी, इसका जो सेंटर है that is in CNS and ये फंक्शन करता है as a stimulant. Stimulant actually बेटा it interferes with dopamine. Dopamine तो सबको पता है, it interferes with transport of dopamine. Dopamine वो है जो आपको रिवॉर्ड पाथवे में लेकर जाता है, जो खुशी देता है। जब बेटा जी असल में आपका प्राइज आता है, मैं फर्स्ट आया हूँ मम्मी, मैं सेकंड आया हूँ, मेरे NEET में 670 नंबर आए हैं, मेरे NEET में 700 नंबर आए हैं, तो एक खुशी होती है ना। तब लगता है कि यार मैंने सब जीत लिया, तब लगता है कि मेरे से ऊपर कोई नहीं है। वो जो फीलिंग है रिवॉर्ड पाथवे, जब आपको गिफ्ट मिलता है, रिवॉर्ड मतलब गिफ्ट मिलता है, दैट इज डोपामीन।
अब यार ये फीलिंग असल में तब आती है जब आप सच में कुछ कर जाओ, सच में मेहनत करके प्राइज ले जाओ, सच में मेहनत करके नंबर ले जाओ, सच में मेहनत करके neet निकाल लो। लेकिन बेटा लोग इस ड्रग को यूज करके, रादर अब्यूज करके, ये फीलिंग को जो कि असल में उस समय पर आती है जब आप कुछ करते हो, उस फीलिंग को बेटा रेप्लिकेट करने की कोशिश करते हैं। वेरी टेम्पररी थिंग है ना। तो यार ये एक तरीके से स्टिमुलेंट है, स्टिमुलेंट है, आपको यूफोरिया में ले जाएगी। किसमें ले जाएगी? यूफोरिया, ठीक है। कोक लेके, क्रैक लेके आप एक ऐसी स्टेज में पहुँच जाएँगे, लगेगा जिंदगी में सब ठीक है। तो जनरली बेटा इसको वो कंज्यूम करते हैं जो सोचते हैं कि यार मेरी जिंदगी में बहुत प्रॉब्लम है तो मैं थोड़ी देर ड्रग लेकर उस टेम्पररी फीलिंग को फील कर रहा हूँ, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। यस, यूफोरिया की फीलिंग, एनर्जी इंक्रीज हो जाती है, इंक्रीज इन एनर्जी। यस बच्चों, इंक्रीज इन एनर्जी कैसे लिया जाता है? अगेन स्नॉटिंग, एग्जाम्पल है कोकेन, कोक, एंड इसकी एक्सेसिव यूजेज हैलुसिनेशंस कॉज करती है। हैलुसिनेशंस मैं बताती हूँ क्या होती है हैलुसिनेशंस। देखिए हैलुसिनेशन होता है जब आदमी हंस रहा है तो हंस ही रहा है, रो रहा है तो रो ही रहा है, उसके साथ अजीब अजीब चीजें हो रही हैं। लाइट जो है, लाइट चल रही है लेकिन उसे लाइट सुनाई दे रही है, साउंड जो है वो सुनने की चीज है लेकिन उसको साउंड दिख रहा है। Can you imagine someone visualizing sound waves? Can you imagine someone listening light waves? ये सब होता है, ये अजीब अजीब सी फीलिंग्स आती हैं अंडर हैलुसिनेशंस। तो अगर आप इसको ओवर यूज करेंगे कैनाबिनॉइड्स का, उससे हैलुसिनेशंस भी हो सकती हैं। यस, हैलुसिनेशंस भी हो सकती हैं। हो गया, ओवरव्यू कर लिया, अब थोड़ा सा डिटेल में कर लें बेटा इनको। <coughs> हंसने की बात नहीं है बेटा। Yes, everyone has drawn this. फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, चाहे ये आपको रिवीजन में बहुत हेल्प करेगा। This will really help in the revision. मैं हट जाती हूँ। वैसे तो ये सारी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाती है, टेलीग्राम मेरे ही नाम से है, seep pahuja biology ऑफिशियल, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। और इस वैसे तो साथ साथ बनाओ, पीडीएफ लेने का चक्कर ही छोड़ दो यार, लेनी नहीं है मुझे, साथ साथ बनानी है, तो साथ साथ बनाया करो ताकि आपके कोई भी नोट्स पेंडिंग ना रहे। यस, टेबल बेटा स्केल से बनाएँगे ना तब अच्छी बनेगी, टेबल अच्छी नहीं बन रही, पता नहीं क्या क्या बातें करते रहते हैं यहाँ पर। चलिए बेटा बात करते हैं सबसे पहली कैटेगरी जिसको हम डिटेल में करने वाले हैं, that is sedatives. Sedatives क्या होता है बेटा जी? सेडेटिव्स वो होते हैं जिससे नींद आती है, दे इंड्यूस स्लीप, हिप्नोटिक्स भी बोलते हैं इसको, हिप्नोटिक्स भी बोलते हैं। एक्चुअल में बेटा इनका यूज भी है, जैसे मैंने बोला ये सारी दवाइयां हैं, इन दवाइयों का यूज भी है। इसका यूज है कि इसको एंटी एंजाइटी Drugs के तौर पे यूज किया जाता है। जो लोग को बहुत टेंशन होती है, नींद नहीं आती है, डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो उन लोगों को ये दवाई देके थोड़ा सा रिलैक्स फील कराया जाता है ताकि उन लोगों को थोड़ी सी नींद आ जाए। एंटी एंजाइटी ड्रग है, इसको डॉक्टर देते हैं। इसको बेटा जी ट्रैंक्विलाइजर्स भी बोलते हैं, ट्रैंक्विलाइजर्स भी बोलते हैं, ठीक है जी। लेकिन अगर बेटा जी इसका ओवर यूज किया जाए, आपने मूवीज में देखा ना यार, बहुत सारे स्लीपिंग पिल खा लो तो बचता नहीं है आदमी, इसको यूज किया जाता है under correct dosage by doctors as an anti anxiety pill. लेकिन अगर इसको ओवर यूज करोगे तो it can lead to death as well. इसका जो टारगेट ऑर्गन है that is none other than CNS. CNS को टारगेट करेगा और आपको, आप खुद बताओ क्या ये स्टिमुलेंट है या डिप्रेसेंट है, बताओ। सीएनएस को स्टिमुलेट कर देगा, आप अचानक से जाग जाओगे जैसे चाय पीने के बाद जाग जाते हो, या फिर डिप्रेस हो जाओगे। ऑब्वियसली बात है बेटा, स्लीपिंग पिल्स है तो it will work as depressant, it will work as depressant. आपको एक फीलिंग ऑफ कामनेस आएगी, फीलिंग ऑफ कामनेस, थोड़ा सा रिलैक्स फील होगा, नींद की तरफ जाओगे तो रिलैक्स ही फील होगा, फीलिंग ऑफ कामनेस आएगी। यहां पर जो एग्जांपल है that is barbiturates, barbiturates, benzodiazepines, benzodiazepines, ठीक है जी। तो ये हो गया अपना section of sedatives, first section of sedatives. Yes मेरे बच्चों बताएं, एम्फेटामाइंस भी बोल सकते हो, बेंजोडायजेपाइन, एम्फेटामाइंस। तो ये किसको ट्रीट करने के काम आते हैं? जिनको इंसोम्निया होता है, है ना। This is use to treat insomnia. Insomnia होता है नींद ना आनी, जिनको नींद नहीं आती है, टेंशन रहती है, एंजाइटी रहती है, डिप्रेशन में रहते हैं, उन लोगों को अंडर प्रॉपर डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन, उनकी सुपरविजन के तहत कुछ क्वांटिटी इन Drugs की दी जाती है। But again over usage will harm the body, ठीक है, over usage will harm the body. तो आपसे पूछा जाएगा बार्बिचुरेट्स, एम्फेटामाइंस, बेंजोडायजेपाइंस किसके ट्रीटमेंट में यूज होता है? तुम बोलोगे या तो एंजाइटी या फिर इंसोम्निया। इंसोम्निया मतलब नींद ना आना, ठीक है। पहला सेक्शन अपना हो गया। अगले सेक्शन पे चलते हैं, that is opioids. इसको मैं थोड़ा छोटा करके साइड पे रख दूं। हाँ, दूसरे सेक्शन का क्या नाम है मेरे बच्चों? ओपियोइड्स। चलें इस सेक्शन पे। Yes, moving on to the next section. This next section is opioids. इसको ओपिएट नारकोटिक्स भी बोलते हैं। Yes, again I told you कहां से मिलता है। This is obtained from papaver. मेरे साथ साथ बताओ, पैपावर सोमनीफेरम, जिसका निकनेम क्या है? इसका निकनेम है पॉपी प्लांट। पॉपी प्लांट के कौन से पार्ट से मिलता है? पॉपी प्लांट के लेटेक्स से मिलता है, dried latex of poppy plant. Yes, इसके रिसेप्टर कहाँ प्रेजेंट हैं बताएं फटाफट, अभी लिखवाया है। रिसेप्टर बेटा जी दो जगह मिलेंगे, सीएनएस एंड गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, ठीक है जी। Yes, CNS and gastrointestinal tract अभी लिखा है ये पीछे, ये देख लो, इस डब्बे में मैंने सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपकी लिख दी हैं। ये क्या करता है? ये भी स्लो डाउन करता है, this slows down respiratory activity, रेस्पिरेटरी एक्टिविटी और ब्रेन के फंक्शन को स्टिमुलेट नहीं करता है, ये भी डिप्रेसेंट है। ये भी किसका काम करता है? डिप्रेसेंट, सुप्रेस ब्रेन फंक्शन। आपका ब्रेन धीरे काम करेगा, टेंशन फील नहीं होगी, फंक्शन, ठीक है। साथ में इसका बहुत बड़ा उपयोग है जो हम मेडिकल साइंस में करते हैं, रिलीफ फ्रॉम इंटेंस पेन। जो बेटा जी सर्जरी के बाद पेन फील होती है ना, उस पेन से बचने के लिए, यस, उस पेन से बचने के लिए हम ओपियोइड का यूज करते हैं, ठीक है जी, यस। यानी कि अगर ये चीजें, ये Drugs पेन का एज अ ट्रीटमेंट है तो यार इनको बोला जाएगा analgesics. Analgesic is that category of drug which are used to treat pain, दर्द के लिए। तो जब बहुत बड़ी सर्जरी होती है तो उसके बाद बेटा जी ये वाले Drugs जनरली दे दिए जाते हैं। बहुत सारे तरीके के बेटा जी ओपिएट नारकोटिक्स हैं, देख पा रहे हो। एनाल्जेसिक वर्ड याद करना। टाइप्स, कुछ बेटा जी बिल्कुल नेचुरल हैं, यस, कुछ क्या है नेचुरल है, कुछ बेटा जी सेमी सिंथेटिक हैं, सेमी सिंथेटिक हैं, और कुछ क्या है सिंथेटिक है, सिंथेटिक है। Yes, some are natural, semi synthetic and synthetic. सबसे पहला सेक्शन आता है नेचुरल का। नेचुरल में वेरी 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 इंपॉर्टेंट, जो आपकी बुक में फोटो ही बनी हुई है, मॉर्फिन, कोडीन। यस बेटा जी, मॉर्फिन एक एल्कलॉइड है जिसको सर्जरी के बाद पेन के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। पोस्ट ऑपरेटिव पिल है, ऑपरेशन करने के बाद डॉक्टर इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट आपके पास आता है कोडीन। कहां पढ़ा था ये? If you are a plus student then you know morphine, codeine, alkaloid, अभी ताजा ताजा पढ़ा है, डब्बे में पढ़ा है। ये भी लिंक दे रही हूं कि डब्बे में पढ़ा था। अभी हमने बेटा जी बायोमोलिक्यूल खत्म किया है। मैंने बताया था बायोमोलिक्यूल में सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का टेबल इज हाईली इंपॉर्टेंट। उस सेकेंडरी मेटाबोलाइट के टेबल में बेटा जी हमने इसको देखा था, है ना? यस, सेकेंडरी मेटाबोलाइट के टेबल में हमने इसको देखा था, ठीक है। सेमी सिंथेटिक में आ जाएगा हीरोइन, और बेटा जी सिंथेटिक में आ जाएंगे pethidine, pethidine and methadone, methadone. Yes, codeine बेटा जी कफ सिरप में भी यूज करते हैं। जैसे आपको पता होगा कि जब हम खैर बहुत सारी कैटेगरीज तो इसकी बैन भी हो गई हैं, बट कफ सिरप में जनरली कुछ क्वांटिटी इन एल्कलॉइड्स की होती है जो आपको नींद की तरफ लेके जाती है। तो जब आप ये सिरप्स लेते हो सर्दी में, जब हमें बहुत खांसी होती है, तो हमारी बॉडी को रिलैक्स करती है एंड हमें थोड़े से स्लीपी मोड में लेकर जाती है, है ना। So they are also used in cough syrups. Okay ji, yes मेरे बच्चों, लिख लिया सबने? लिख लिया तो एक बारी मैं इसको यहां से दिखाना चाहूंगी। सबसे पहली कैटेगरी ही ये है, यस, Drugs बेटा जो कॉमनली यूज होते हैं ओपियोइड हैं, कैनाबिनॉइड है, कोका एल्कलॉइड है, डब्बे में लिख लिया। मेजोरिटी इसमें से फ्लावरिंग प्लांट्स में से मिलते हैं, कुछ फंजाई में से। अब बेटा जी ये बन गया तुम्हारा NEET का क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि Drugs कहाँ से मिलते हैं, flowering plants only, fungi only, both flowering plants and fungi. तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा they are obtained from both flowering plant and fungi, दोनों आते हैं यहाँ पर। चलिए पहली कैटेगरी जो भी हमने डिस्कस की opioids, they bind to opioid receptors जो कि सीएनएस में और गट में है, ठीक है जी, लर्न हो गया। Heroin which is commonly called as smack, it is diacetyl morphine, जो कि व्हाइट, ध्यान से देखना, व्हाइट है, बिटर है, क्रिस्टलाइन कंपाउंड है, जो एयरपोर्ट पे मिलता नहीं है बेटा, हीरोइन की तस्करी चल रही है। सो व्हाट इज हीरोइन, यहाँ पे ध्यान दो, हीरोइन बेटा जी सेमी सिंथेटिक आपका ओपियोइड है जो कि एसिटाइलेशन ऑफ मॉर्फिन से बनता है। तो हीरोइन कैसे बनता है अगर कोई पूछे, this is formed by acetylation of morphine. Morphine की एसिटाइलेशन करेंगे तो क्या बनेगा, वही व्हाइट कलर का थोड़ा कड़वा सा बिटर सा क्रिस्टलाइन पाउडर जिसको बोलते हैं हम लोग हीरोइन, ठीक है जी, यस। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, एसिटाइलेशन ऑफ मॉर्फिन या डाई एसिटाइल मॉर्फिन, तो मतलब आ जाएगा हीरोइन। हीरोइन का ही दूसरा नाम क्या है, स्मैक। यस, कहां से निकाला, लेटेक्स ऑफ पॉपी प्लांट। कैसे लेंगे ये हमने लिख लिया, स्नॉटिंग से लेंगे, इंजेक्शन लगाएंगे, कैसा काम है इसका ये हम सब डब्बे में लिख चुके हैं। डिप्रेसेंट है, बॉडी के फंक्शन को स्लो करता है, तो पहले तो यार ये याद रखना है। दूसरा अब आता है पॉपी प्लांट और मॉर्फिन का डायग्राम। क्वेश्चन यहां से भी पीवाईक्यू में आ चुका है। आपको बेटा जी मल्टीपल केमिकल स्ट्रक्चर दिए हुए हैं और पूछ रहे हैं कि भैया इसमें से मॉर्फिन कौन सी है, तो आपको पता होना चाहिए मॉर्फिन कैसे दिखती है। अब मैं ये नहीं कहूंगी कि पूरा याद कर लो, बट हाँ थोड़ा सा यार आपको याद होना चाहिए। यहाँ पर ऐसे ए सा बन रहा है एंड यहाँ पर पूरी बेंजीन की रिंग बन रही है। So you should remember that how morphine looks like, क्योंकि अभी कैनाबिनॉइड का भी केमिकल स्ट्रक्चर बना हुआ है। एंड बेटा जी ये वाला प्लांट कौन सा है, पॉपी प्लांट। पॉपी प्लांट। सारे पॉइंट याद हो गए ओपियोइड्स के बारे में। ओपियोइड्स, ओपियोइड नारकोटिक्स कहां से मिला, पॉपी प्लांट। पॉपी प्लांट के कौन से हिस्से से, लेटेक्स से। इसमें ये इसका टारगेट ऑर्गन कौन सा है, रिसेप्टर कौन से, सीएनएस और गट। ये उसको स्लो करता है, फास्ट करता है, स्लो कर देता है। और बेटा जी इसमें पेन रिलीवर भी है जैसे कि मॉर्फिन। मॉर्फिन की अगर एसिटाइलेशन कर दी जाए तो क्या बन जाएगा, हीरोइन। हीरोइन का दूसरा नाम क्या है, स्मैक। ये कैसा बिकता है मार्केट में बेटा जी, बिटर सा क्रिस्टलाइन सा पाउडर सोल्यूशन है। लिया कैसे जाता है, स्नॉटिंग या फिर स्नॉटिंग या फिर इंजेक्शन। सारी बातें हो गई, सारी बातें होगी। अब कैसी भी स्टेटमेंट लिख दे वो स्टेटमेंट तुमको आती होगी। यस मेरे बच्चों, कैसी भी स्टेटमेंट लिख दे मेरे बच्चे आप डेफिनेटली कर लेंगे, कर लेंगे। चलिए अब करते हैं बेटा जी ओपियोइड्स के बाद कुछ ऐसे Drugs जो बॉडी को स्लो नहीं करते, जो बॉडी को फास्ट कर देते हैं। आप रोज लेते हो, वो कहोगे मैम हम लेते हैं, हम Drugs लेते हैं, हम नहीं लेते मैम, लेते हो, मैं भी ले लेती हूँ। अब ऐसा कौन सा ड्रग है जो हम लोग सब ले रहे हैं?
यस, ऐसा कौन सा ड्रग है जो हम लोग सब ले रहे हैं? सब ले रहे हैं, ड्रग है, बिल्कुल ड्रग है, ले रहे हैं, अब्यूज भी करते हैं कई बार। यस, अब हम करने वाले हैं स्टिमुलेंट्स को। स्टिमुलेंट्स क्या करते हैं? They stimulate nervous system. Nervous system को स्टिमुलेट करेंगे, यानी कि आपको क्या बनाएँगे? अलर्ट बनाएँगे। अलर्टनेस को क्या करते हैं? इंक्रीज करते हैं, यानी कि पर्सन को सुलाएँगे नहीं, वेकफुल बनाएँगे, उठा देंगे, है ना। नींद आ रही होगी, नींद को भगा देंगे। अब मैम ये ड्रग तो वो होता है जो डॉक्टर यूज करते हैं, हाँ यूज करते हैं। इसका क्लिनिकल यूज क्या है? डॉक्टर इसको किस केस में यूज करते हैं? डॉक्टर बेटा जी डेफिनेटली इसको यूज करते हैं इन केस ऑफ पर्सन जिनको अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर है, वो किसी भी काम पर अगर अपना ध्यान नहीं लगा पाते हैं, that is attention deficit disorder, उस केस में यूज होता है ये, है ना। नार्कोलेप्सी में भी केस यूज होता है। तो इसका क्लिनिकल यूज तो है ही है, लेकिन बेटा जी इसका अब्यूज भी चल रहा है और घर घर में, घर घर में बेटा जी ये ड्रग फैल चुका है। किसी के घर अगर कोई आए तो सबसे पहले तो उसको ये ड्रग थमा दिया जाता है। हाँ जी क्या लेंगे, आइए आइए क्या लेंगे, चाय लेंगे, कॉफी लेंगे। ये चाय, कॉफी, ठंडा, ये तीनों क्या हैं? स्टिमुलेंट्स हैं। ये तीनों क्या हैं? एक तरीके के ड्रग हैं। So example here is, example here is caffeine. Caffeine is a stimulant. और बेटा जी अभी हम करेंगे cocaine. Cocaine is a stimulant. Yes, अब ये कैफीन हमें किस किस में मिलती है, कैफीन के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। यस, सबसे पहले जी बच्चों चाय पत्ती में लीव्स ऑफ टी प्लांट मिलती है, तभी तो चाय की पत्तियाँ डाली जाती हैं। जब आप टी के बगान देखेंगे, चाय के बगान बेटा जी केरला जाइए, श्रीलंका जाइए, असम में जाइए, वहाँ पर प्रॉपर चाय के बगान है। I went to that place, I have been to Kerala, I have been to Sri Lanka, beautiful landscape बेटा ओवर देयर। और वहाँ पे वो पत्तियाँ ही निकाल रहे होते हैं, वो पीछे ऐसे टांग के पत्ती निकाल रहे होते हैं। तो चाय की पत्ती से आपको मिलता है कैफीन, तभी पत्ती यूज होती है उसकी, है ना। यस, उसकी। और कहाँ से मिलता है बेटा जी? Seeds of coffee plant. अब अगर बेटा जी किसने कॉफी मशीन चलती हुई देखी है तो आप देखेंगे यार उसमें हम रोस्ट करके कॉफी के बीन्स डालते हैं, सीड्स डालते हैं। टीवी में जो एड आती है नेस्कैफे की, उसमें भी आप देखा करो पहले दानेदार होता है, फिर उसको पाउडर फॉर्म में हमको पैकेट पे बनाकर बेच देते हैं। तो कॉफी उसकी पत्ती में है या उसकी सीड्स में है, तो आपको ध्यान रखना है सीड्स में है। देन बेटा जी और कहाँ मिलेगा? Seeds of cocoa plant, seeds of cocoa plant. Yes, तो यहाँ ये तीन जगह हैं जहाँ से हम लोग कैफीन लेते हैं और इनको हम रेगुलरली अपने घरों में भी यूज करते हैं। तो क्या काम हो जाएगा भैया? ये अलर्टनेस बढ़ाएगा, वेकफुलनेस बढ़ाएगा, लेकिन गड़बड़ भी करता है, पानी की कमी कर देता है, डिहाइड्रेशन कर देता है, ठीक है। So there are some impacts also, ज्यादा चाय पीने के, ज्यादा कॉफी पीने के, it impacts renal function. Renal यानी कि किडनी के फंक्शन को इंपैक्ट करता है, इनडाइजेशन, तो ज्यादा नहीं पीनी चाहिए। कितने बच्चों ने आज कितने कप पिए बताओ?
भूख नहीं लगती, इसीलिए मेहमान को आते ही दे दी जाती है ताकि इसको भूख ना लगे और समोसा कम खाए, है ना। <laughs> जस्ट किडिंग, एक भी नहीं पीनी चाहिए बेटा। आप लोग की एज ऐसी है, कभी कभी तो इट इज ओके, है ना, कभी हम बीमार हैं या फिर बुखार है, उस केस में चलता है, लेकिन आप लोग को दूध पे सरवाइव करना चाहिए, नॉट टी और कॉफी। इसकी आदत ही मत डालिए, ये आदत बहुत गंदी है, एक बार ही लग जाती है। बिकॉज बेटा ये अभी हम पढ़ेंगे थोड़ी देर में एडिक्शन के बारे में। ज-, इन सब Drugs की टेंडेंसी है कि आपको अपने पर डिपेंडेंट बना देती हैं। डिपेंडेंसी के बाद एक समय ऐसा आ जाता है कि आप इनके बिना रह ही नहीं सकते, एडिक्शन हो जाती है। Tea is one of that, coffee is one of that. फिर बेटा उनको छोड़ने के लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं। पहले तो छोड़ दोगे तो विड्रॉल सिम्टम्स आ जाएंगे, पसीना आने लगेगा, बहुत शेकीनेस होगी, अलग सी रेस्टलेसनेस होने लगेगी। अगर आप उस रेस्टलेसनेस वाले फेज को क्रॉस कर जाते हो तब आप कहीं जाके उसको छोड़ पाओगे। यस, अवॉइड करना चाहिए बेटा आपको ये सारी चीजें। चलिए, तो स्टिमुलेंट की बात हो गई, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बेटा कोकेन पे। कोकेन भी एक स्टिमुलेंट है, जैसे कि मैंने बताया, इसको कोका एल्कलॉइड भी बोलते हैं। ये देखो, ये डब्बे में मैंने नीचे लिखा था, कहाँ गया डब्बा? यस, ये रहा coca alkaloid, this is cocaine, this is cocaine, ठीक है। इसको बड़े सारे नाम हैं, कोक भी बोलते हैं, क्रैक भी बोलते हैं, ठीक है जी। कहां से मिलेगा? कोका प्लांट से। क्या नाम है? एरिथ्रोजाइलम कोका। याद करने मुश्किल है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, इसके तो नाम में ही प्लांट का नाम आ रहा है, ठीक है जी। ये किससे इंटरफेयर करेगा फटाफट से बता दो, मैंने वहां लिख दिया है, दोबारा लिख रही हूं। It interferes with, with transport of dopamine, खुशी में डाल देगा। इसकी हायर डोज से क्या हो जाएगा बच्चों? इसकी हायर डोज से मुझे लाइट सुनाई देगी, साउंड दिखाई देगा, हैलुसिनेशंस, अजीब अजीब चीजें होने लगेंगी, है ना, जैसे कॉपी से उठ के अक्षर बाहर आके घूमने लगेंगे, वैसे ही लाइट सुनाई देगी, साउंड वेव्स दिखाई देने लगेंगी। Higher dose of cocaine causes hallucinations, ये अपने आप में क्वेश्चन है, ठीक है। यस, हेलुसिनेशंस और भी ड्रग से होती हैं, और किस ड्रग से होती हैं? एट्रोपा बेलेडोना, ये भी आपको याद रखना है, एट्रोपा बेलेडोना एंड दतूरा, इससे भी क्या होती हैं? हेलुसिनेशंस होती हैं। यस मेरे बच्चों, तो ये बात हो गई आपकी कोकेन की। तो एक बार मैं कोकेन यहां से दिखा देती हूँ आपको, रुकिए, ये रहा कोकेन। कैनाबिनॉइड पे वापस जाते हैं, पहले कोकेन कर लेते हैं, आ जाओ। कोका एल्कलॉइड या फिर जिसको मैंने बोला कोकेन, कहां से मिला? कोका प्लांट, एरिथ्रोजाइलम कोका। कहां का नेटिव है? वेरी इंपॉर्टेंट, साउथ अमेरिका, ये भी लिख लो यार, it is native of South America. कहां से मिला मुझे?
South America. कुछ भी आ सकता है यार, कुछ भी आ सकता है, एक एक पॉइंट को अपन को याद करना है, ठीक है जी। किससे डिस्टर्ब करता है? न्यूरोट्रांसमीटर डोपामिन। और क्या बोला जाता है? कोक और क्रैक। कैसे लिया जाता है? स्नॉटेड, वो ऐसे लाइन ऐसी बना के कार्ड से और फिर नाक में सीधा अंदर इनहेल कर लेते हैं। मतलब it's not basic inhalation, it is snorting, एक साथ पाउडर को अंदर ले जाना, <laughs> ठीक है। यस, ये क्या है? स्टिमुलेटर है। किस सेंस में लेकर जाता है? यूफोरिया, डब्बे में लिख लिया था हमने। इंक्रीज एनर्जी हो जाती है और इसकी हायर डोज हो तो हेलुसिनेशंस हो जाएंगी। हेलुसिनेशन और कौन कौन करता है? एट्रोपा बेलेडोना एंड दतूरा। तो तुमसे पूछा जाएगा ऑप्शन देखिए, हेलुसिनेशंस इनमें से कौन कौन से ड्रग करते हैं, तो तुम्हारे पास तीन नाम आ जाएंगे। एक तो कोका, कोकेन, that is Coke, कोक बोल लो, क्रैक बोल लो, दूसरा एट्रोपा बेलेडोना, तीसरा आपके पास आ जाएगा धतूरा, ठीक है। फोटो भी बनी हुई है इनकी। ये देखिए बेटा धतूरा का इमेज। तो जब तुम्हें इमेज दिख जाए तो तुम्हारे माइंड में हेलुसिनेशन स्ट्राइक करना चाहिए। क्या स्ट्राइक करना चाहिए? हेलुसिनेशंस, ठीक है जी। यस, चलिए तो ये बात हो गई आपकी कोकेन की। एक बेटा जी वो ड्रग बताने वाली हूं जो कि एथलीट्स यूज करते हैं, मिस यूज करते हैं रादर, that is एम्फेटामाइंस। थोड़ा सा एक्स्ट्रा एम्फेटामीन्स। ये बेटा जी सिंथेटिक फॉर्म ऑफ एड्रेनलिन है। These are synthetic analogue, analogues of adrenaline. अब तुम्हें पता है यार एड्रेनलिन तो बहुत बड़ा स्टिमुलेंट है। एड्रेनलिन रिलीज होगा तो कैसे एनर्जी आती है, सारा ग्लाइकोजन टूट जाएगा, कैसे हार्ट रेट तेज होगा, ब्रीदिंग रेट तेज होगा, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जैसी सिचुएशन आ जाएगी और तुम्हारी स्पीडें बिल्कुल बढ़ जाएंगी। यानी कि ये जो Drugs हैं these are usually taken by athletes, sports person बेटा जी इसको लेते हैं। इससे होता क्या है, ये कॉन्फिडेंस भी बढ़ाता है, एड्रेनलिन आ जाएगा, आपको लगेगा आप सबसे जीत सकते हो, इट विल इंक्रीज कॉन्फिडेंस। आदमी ज्यादा बात करने लगेगा, टॉकेटिवनेस, काम करने की क्षमता, यानी कि अगर आप एक एथलीट हो, जो भी आप, अ, गेम खेल रहे हो उसकी क्षमता क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो sports person they highly abuse it, ठीक है जी। ये कुछ दिनों तक आपके यूरिन में भी आता है और इसी को यूज किया जाता है डोप टेस्ट में। आपने सुना है ना, डोप टेस्ट होता है, स्पोर्ट्स पर्सन को देना पड़ता है, है ना। This is the basis of the dope test. वो एक्चुअली में ये चेक कर रहे हैं कि कहीं उस स्पोर्ट्स पर्सन ने एम्फेटामीन्स तो नहीं लिए हुए हैं या फिर इसका कोई डेरिवेटिव तो नहीं लिया हुआ है, जिसकी वजह से उस समय पर उसका कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा है और उसकी खेलने की क्षमता भी ज्यादा है। यस, हो गया। यस मेरे बच्चों, डोप टेस्ट बेटा जी एक वो टेस्ट होता है जो स्पोर्ट्स पर्सन को देना पड़ता है टू चेक कि यार उन्होंने कहीं कोई ड्रग कंजम्पशन तो नहीं की हुई, क्योंकि Drugs के इंपैक्ट के अंदर ऑब्वियसली जो परफॉर्मेंस है वो बेटर आ जाती है। अगर आप ये ड्रग ले रहे हो तो परफॉर्मेंस उस समय क्या हो जाएगी, बेटर हो जाएगी। बट ये सही नहीं है ना, नेचुरल बनाओ, बॉडी शॉडी बनानी है तो, है ना। यस, अब चलते हैं बेटा जी कैनाबिनॉइड्स पे। कैनाबिनॉइड्स पे।
Last category हम कर रहे हैं कैनाबिनॉइड्स। कहां से मिलेंगे? Cannabis sativa. This is obtained from cannabis sativa. Yes मेरे बच्चों, अब बेटा जी इसके अलग अलग पार्ट से मिलता है। जैसे इस <coughs> प्लांट का इन्फ्लोरेसेंस है, छोटे से लिख लेते हैं, इन्फ्लोरेसेंस, फ्लावर टॉप, इस प्लांट के अलग अलग पार्ट से अलग अलग ड्रग बनते हैं, लीव्स, रेजिन्स, ठीक है, अलग अलग ड्रग बनते हैं। तो आपने बेटा जी ड्रग सुना होगा, भांग होली पे यूज करते हैं, चरस, गांजा, हशीश, मारिजुआना, ये सारे Drugs कैनाबिनॉइड्स हैं। एक ही प्लांट के अलग अलग पार्ट से बन रहा है, है ना, एक ही प्लांट के अलग अलग पार्ट से बन रहे हैं। इसका फोटो ही बना हुआ है। Let us move here, आ जाओ। ये रहे कैनाबिनॉइड्स, ग्रुप ऑफ केमिकल जो कैनाबिनॉइड रिसेप्टर जो कि कहां पर है, ब्रेन में, बॉक्स में लिख लिया हमने। Natural cannabinoids are obtained from the inflorescence of plant cannabis sativa. उसका flower top, leaves, resins are also used in various combination, marijuana, hashish, charas, गांजा बनाने में। तो अगर कोई तुमसे पूछे नेचुरल कैनाबिनॉइड कैनाबिस के कौन से पार्ट से बनते हैं, तो तुम बोलोगे इनफ्लोरेसेंस से बनते हैं, और उसके बाकी चीजें भी यूज होती हैं। कैसे लिया जाएगा? इनहेलेशन और या फिर खाया जाएगा, and their effect is on cardiovascular system. ये सारी बात हमने इस बॉक्स में लिख ली है। तो do you realise how important this box is, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सारी बातें मैंने आपको लिखवा दी हैं। ये जरा यहाँ पर इमेज देख लीजिए, ये देखिए skeletal structure of cannabinoid and leaves of cannabis sativa. ये इमेज भी आपको बनानी आनी चाहिए, बनानी मतलब रिकॉग्नाइज करनी आनी चाहिए। तो एक तो यार तुमको रिकॉग्नाइज करना है क्या, मॉर्फिन, दूसरा कैनाबिस, और अगर प्लांट्स में देखें तो पॉपी प्लांट जो थोड़ा पिंक से कलर का था, ये बेटा जी कैनाबिस सटाइवा, ये तो बड़ा आसान है इस तरीके से पहचानना, एंड दतूरा, दतूरा भी बना हुआ था। यस, चलिए done with the these things. आगे बढ़ते हैं बेटा, Drugs वाला पोर्शन हमारा हुआ समाप्त। Drugs में एक छोटी सी बात बेटा जी जो वैसे हम कर चुके हैं, यहाँ पर बताने वाली हूँ। हाँ, ये हम पहले कर चुके हैं स्टार्टिंग में, सेडेटिव्स में देखो बार्बिचुरेट्स, एम्फेटामीन्स एंड बेंजोडायजेपाइंस किसके ट्रीटमेंट में यूज करने के लिए काम आते हैं? डिप्रेशन एंड इंसोम्निया। यानी कि ये क्या है, ये क्या है बेटा जी फटाफट से बताइए। ये है हमारे सेडेटिव्स, नींद आती है इनसे, तो पूछा जाएगा कौन से ड्रग से नींद आती है, तीनों याद कर लिए। Then मॉर्फिन के बारे में हमने लिख लिया, इससे नींद भी आएगी और ये पेन किलर भी है, तो जिसकी सर्जरी होती है उसको मॉर्फिन के डोजेस दिए जाते हैं। अगर आपने कोई भी डॉक्टर वाला सीरियल देखा है, ग्रेज एनाटॉमी और गुड डॉक्टर, उसमें आप देखते हो कि मतलब कोई बहुत ट्रोमेटिक पेशेंट आता है एक्सीडेंट के बाद, तो यार उसको फटाफट से शॉट्स ऑफ मॉर्फिन दिए जाते हैं ताकि उसकी पेन जो है वो कम हो पाए। ठीक है जी, हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी भी हमने देख ली है। Okay, so with this we are done with this. आगे बढ़ते हैं बेटा स्मोकिंग, और हम चलेंगे अल्कोहल पे। किस पे चलेंगे? Smoking and alcohol. ये मैं आपको यहीं से पढ़ाऊंगी, है ना। नहीं बेटा, एलएसडी हमने यहाँ पर, अ, इंक्लूड नहीं किया है because it is not part of your you know, वैसे इससे भी हेलुसिनेशन होती है। Lysergic acid diethyl amide fungi से मिलता है। एलएसडी कहाँ से मिलता है? फंजाई से मिलता है। मोस्ट हार्मफुल है, मोस्ट हार्मफुल ड्रग है, it damages CNS. In fact बेटा अगर इसको प्रेग्नेंट वुमन ले लेगी ना एलएसडी को, टेराटोजेनिक है। टेराटोजेनिक समझते हो ना, फीटल की मॉर्फोलॉजी डिस्टर्ब हो जाएगी। जैसे हमने वो किया था थैलिडोमाइड, थैलिडोमाइड टेराटोजेनिक था, वैसे ही एलएसडी नाम का ड्रग भी टेराटोजेनिक है। It is obtained from fungi. ठीक है, यस, मूव ऑन करते हैं बेटा जी हम लोग स्मोकिंग पे करें। बहुत लेट हो गई है जसप्रीत, बहुत ज्यादा लेट हो गई है, आ जाओ बेटा। Smoking also paves way to hard drugs. Smoking बेटा जी आज के समय पर <coughs> it is not just, it is not no longer a hidden drug, it is taken openly by people roaming on streets, by people living in houses, societies. In fact बेटा जी इतना प्रेवलेंट हो चुका है कि हमारे एयरपोर्ट्स पे, हमारे पब्लिक लाउंजेस में एक स्मोकिंग जोन बना दिया गया है। होटल्स में अलग से स्मोक वाली, आप अच्छे अच्छे होटल्स में जाएंगे तो वहां पर एक स्मोक, स्मोकिंग वाले सेक्शन का पूरी लॉबी है। मतलब अगर आप स्मोकर हो तो आपको इसी फ्लोर पे कमरा दिया जाएगा, किसी और फ्लोर पे नहीं दिया जाएगा। तो ये ड्रग घर घर पहुंच रहा है, गली गली में है, एंड हर दूसरा पर्सन आपको स्मोक करता हुआ नजर आएगा। But you are now going to realise how harmful this is. इसकी वजह से कितने, कितनी ज्यादा आपकी बॉडी में डैमेज है। लोग बोलते हैं मैं तो 20 साल से स्मोकिंग कर रहा हूं, मुझे तो कुछ नहीं हुआ। बेटा आज नहीं हुआ है, फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, है ना। इट इज नॉट नेसेसरी कि अगर आज आप स्मोकिंग शुरू कर रहे हैं तो कल ही आपको लंग कैंसर हो जाए, but over the time it has really bad impact on your body. आपकी बॉडी हर समय सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, यानी कि आपका हार्ट रेट हमेशा तेज रहेगा। बॉडी भी तो मशीन है यार, उसको हर समय फास्ट मोड में ऑन करोगे तो जल्दी खत्म हो जाएगा, जल्दी उसका पेट्रोल फूक जाएगा। यस, तो स्मोकिंग बेटा, tobacco has been used by human for more than 400 years. 400 साल पहले से बेटा हमारे, हम टबैको को यूज कर रहे हैं। इसको स्मोक भी करते हैं जैसे सिगरेट में, च्यू भी करते हैं, तंबाकू खाते हैं ना बेटा इस, इस तरीके से बहुत लोग, एंड बेटा जी स्नफ भी किया जाता है। बहुत सारे केमिकल सब्सटेंसेस बेटा जी टबैको में है जो कि they are very harmful. Nicotine जो कि एक एल्कोलॉइड है, इससे पहले एल्कोलॉइड कौन से पढ़े आपने? मॉर्फिन एक एल्कोलॉइड पढ़ा और आपने कोडीन एक एल्कोलॉइड पढ़ा, ध्यान से सुन लेना। निकोटीन बेटा क्या इंपैक्ट करता है? It actually stimulates the adrenal gland, जिससे एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन निकलते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, बॉडी हमेशा सिंपैथेटिक की तरह काम करेगी, हमेशा अंदर एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन भैया निकलना तब चाहिए जब असल में आपको कोई इमरजेंसी है, कोई डर लग रहा है, कोई पीछे पड़ा हुआ है, कोई पेपर आ गया है, लेकिन जो लोग स्मोकर्स हैं, दिन में बेटा इतना निकोटीन अगर अंदर जाएगा तो बिना किसी बात की एड्रेनलिन निकल रहा है, ठीक है जी, ब्लड सर्कुलेशन में पहुंच रहा है, जिसकी वजह से continuous high blood pressure, continuous high heart rate बेटा जो उन लोगों का रहेगा। हार्ट रेट ज्यादा होना मतलब हार्ट से ज्यादा काम करा रहे हो, कब तक करा लोगे, आपका ऑटोमेटिकली लाइफ स्पैन कम होता जा रहा है, ठीक है। It is also associated with cancer, है ना जी। इतना बड़ा बड़ा सिगरेट की डब्बी पे लिखा हुआ है, पहले ये वार्निंग पीछे होती थी, उसको फ्रंट पे लेके आए, फ्रंट पे लाने के बाद इस वार्निंग को और बड़ा कर दिया गया, साइज बड़ा कर दिया गया, वहां एक बहुत अजीब सी फोटो भी बना दी गई, दैट इज इसको कंज्यूम करने से कर्क रोग होता है। व्हाट इज कर्क रोग? कैंसर, लंग्स का कैंसर होता है अगर आप इसे इनहेल कर रहे हो। अगर आप बेटा जी इसे च्यू कर रहे हो, खा रहे हो, तंबाकू खा रहे हो, तो ओरल कैंसर होता है। यूरिनरी ब्लैडर का कैंसर हो सकता है, थ्रोट का, ब्रोंकाइटिस, एम्फाइसिमा, फूफू वाला, ठीक है, coronary heart disease, gastric ulcer, क्या क्या नहीं हो सकता। तो is it good? It is really bad. Even if someone offers you, it is not symbol of being superior. आजकल लोगों को बेटा ऐसा लगने लग गया कि यार हम स्मोक करते हैं, हम लोगों से बेटर हैं। यस, अरे तू स्मोक नहीं करता, तूने तो जिंदगी के मजे नहीं लिए। बेटा ऐसे मजे जिंदगी के क्या जो आपकी जिंदगी ही कम कर दे। तो इसके लिए प्राउड फील करने का किसी को जरूरत नहीं है, और अगर कोई करे तो आप समझ जाना यार इसको बेसिक नॉलेज भी नहीं है, कॉमन सेंस भी नहीं है इस आदमी में। Yes, tobacco chewing is also associated with increase risk of cancer of oral cavity. आप तंबाकू खाएंगे तो आपकी ओरल कैविटी, आपने देखा ही है यार, जब आप मूवी देखने जाते हैं तब भी कितना बड़ा एक एड आता है इस चीज का, है ना, कि तंबाकू खा खा के उसने अपने कंगन बेच दिए और इतना ट्रीटमेंट कराया, and it's very painful. Smoking increases होगा क्या? कार्बन मोनोक्साइड बेटा जी ब्लड में बढ़ जाएगा, जिससे हेमोग्लोबिन बाउंड ऑक्सीजन कम होगा। आपको पता है स्मोक करने से इनकम्प्लीट कंबशन ऑफ कार्बन होती है। इनकम्प्लीट कंबशन ऑफ कार्बन क्या है? Carbon monoxide. कार्बन मोनोक्साइड बेटा जी इसकी affinity in comparison to oxygen 210 times ज्यादा है हेमोग्लोबिन के लिए। तो यार ये सारा कार्बन मोनोक्साइड हेमोग्लोबिन के साथ चिपक के बैठ जाएगा, क्या बना के बैठ जाएगा? Carboxy haemoglobin. ऑक्सीजन के लिए जगह ही नहीं है यार, ऑक्सीजन किससे लटके? ऑक्सीजन इससे जाके चिपक जाएगा। ऑक्सीजन को हेमोग्लोबिन नहीं मिला, लेकिन ऑक्सीजन इससे जाके जुड़ गया, यानी कि ऑक्सीजन लिया आपने लेकिन वो बॉडी के टिश्यूज तक नहीं पहुंच पाया, जिससे अल्टीमेटली ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाएगी। यही कह रहे हैं कि अगर सिगरेट की डब्बी लोगे तो उसके ऊपर वार्निंग देखना बहुत ज्यादा जरूरी है, उसकी पैकेट पे ही लिखा होता है कि इससे कर्क रोग होता है। लेकिन फिर भी इतनी बड़ी वार्निंग देने के बाद भी, बताने के बाद भी लोग नहीं छोड़ पा रहे। One cigarette, four cigarette, ten ten cigarette, पूरी पूरी डब्बी खत्म करना बेटा एक दिन में। And it is not present in elderly people. आजकल तो बेटा मैंने आपकी एज के भी बच्चे देखे हैं ये सब करते हुए, and I feel so sick कि हमारा जो फ्यूचर है, जो यूथ है, वो कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या करेगा ये फ्यूचर में।
यस, और बेटा जी हाईली एडिक्टिव भी है, तो आपको इसकी हैबिट को डेफिनेटली अवॉइड करना चाहिए। आपको भी बेटा जी कोई दिखे ये सब करता हुआ, आपकी फैमिली में भी हो सकता है, आपके दोस्तों में भी हो सकता है, गली मोहल्ले में हो सकता है, उनको स्मोक, उनको अपने एंड पर जितना आप समझा सकते हैं ज़रूर समझाइए, और अपने आप को तो कम से कम इन सब चीज़ों से बिल्कुल दूर रखिए। उस आदमी की कंपनी में होना भी आपके लिए ठीक नहीं है। जितना एक्टिव स्मोकिंग बेटा जी खराब करती है, उतना ही पैसिव स्मोकिंग। पैसिव स्मोकिंग होता है कि मैं स्मोक नहीं करती हूँ लेकिन मेरे साथ में बैठा मेरा दोस्त स्मोक करता है, तो वो जो धुआं है वो मैं कहीं ना कहीं अपने अंदर ले रही हूँ, तो I am also smoker. So avoid company of people who are doing this. Yes मेरे बच्चों, चलिए तो ये बात हो गई स्मोकिंग की। अगली बात करते हैं बेटा जी हम लोग <coughs> अल्कोहल की। अल्कोहल से पहले बेटा जी एक छोटा सा पोर्शन आता है जिसको बोला जाता है एडोलेसेंस, एंड then हम अल्कोहल के बारे में बात करेंगे। समझ आ रहा है ना बेटा? इसमें कुछ ऐसे लिखने का है नहीं, बस आपको मेन मेन चीजें हैं जो याद रखनी है, किसमें क्या है, वो बॉडी पे क्या इंपैक्ट कर रहा है। जैसे इसमें एड्रेनलिन इंक्रीज हुआ, नॉर एड्रेनलिन इंक्रीज हुआ, जिसकी वजह से बेटा हार्ट रेट बढ़ा, बीपी बढ़ा, हार्ट का जो फंक्शन है वो धीरे धीरे स्लो डाउन हुआ, और बेटा जी वेरियस टाइप का कैंसर हुआ, बॉडी में सीओ बढ़ गया, कार्बन मोनोऑक्साइड बढ़ गया और ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो गई। तो इसलिए मैं इसको लिखवा नहीं रही हूँ, इसको मैं ज्यादा फोकस समझाने पे कर रही हूँ, क्योंकि as it is line to line आपको याद रखना है। एडोलेसेंस क्या होता है बेटा? एडोलेसेंस वो है जिसमें आप जी रहे हैं, आप जी रहे हैं। एडोलेसेंस बेटा जी it's a period between childhood and adulthood. Yes, it's a period between childhood and adulthood. Adulthood बेटा 21 साल के बाद, चाइल्डहुड 11-12 साल तक। तो ये जो बीच का आपका टीनेज आता है, टीनेज आता है ना, ये एक्चुअली एडोलेसेंस है। <laughs> This is the period of adolescence, teenage, 12 साल की उम्र से लेकर 13 साल की उम्र से लेकर अप्रोक्सीमेटली 19-20 तक आपका एडोलेसेंस है। ये पीरियड बहुत ज्यादा क्रूशियल है। क्यों? क्योंकि इसमें एक पर्सन के साथ बहुत सारे चेंजेस हो रहे होते हैं बॉडी में। जैसे अगर मैं आपकी बात करूं तो इसी एज में आपके सेक्सुअल हार्मोन्स रिलीज होना स्टार्ट होते हैं, बॉडी के सारे सिस्टम पहले बन जाते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, लेकिन रिप्रोडक्टिव सिस्टम इस समय मैच्योर होना स्टार्ट होता है। तो बॉडी में जब अचानक से नई नई तरीके के हार्मोन्स आएंगे तो बॉडी उनको डिफरेंटली रिएक्ट भी करेगी। तो इस समय बच्चों के मूड्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं, मूडी हो जाते हैं, कभी बहुत गुस्से में आ जाएंगे, कभी बहुत खुशी हो जाएगी, कभी अचानक से अपने पेरेंट्स से ही डांटने लग जाएंगे। तो these kind of fluctuations happen. Why are these happening? Because of hormonal changes which are happening in your body. सब कुछ हार्मोन है यार। तुम्हें खुशी फील हो रही है बिकॉज ऑफ हार्मोन, तुम्हें दुख हो रहा है, तुम्हें स्ट्रेस हो रहा है, everything is because of hormones. आपने अपनी बॉडी में हार्मोन्स को बैलेंस कर लिया, आपने अपनी आधी बीमारियां ठीक कर ली है, ठीक है। तो ये एडोलेसेंस के बारे में बात कर रहे हैं कि ये वो पीरियड है जब चाइल्ड क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है। जैसे कि मैंने बताया टीनेज का समय है, 12 से 18 साल की उम्र। एडोलेसेंस बेटा जी एक ब्रिज है किसके बीच में, चाइल्डहुड एंड एडल्टहुड, हमें पता है।
ये बेटा जी बहुत सारे बिहेवियर में चेंजेस होते हैं, आप जैसे छोटे थे वैसे अब नहीं है, आपके बायोलॉजिकल चेंजेस होंगे और बहुत ही वल्नरेबल फेज है। इस टाइम पे आप किसी के भी भरोसा कर लेते हैं, आपको लगता है मेरे पेरेंट्स मेरे दुश्मन है और मेरी जो मेरा दोस्त मुझे कह रहा है ये सब कुछ है। You are very vulnerable, you easily trust people, और ये आपकी गलती नहीं, आपके हार्मोन्स की गलती है और ये आपका टाइम ही ऐसा है। लेकिन इस समय आपको समझना पड़ेगा, बीइंग मेडिकल स्टूडेंट आपको पता है कि यार इस उम्र में मेरे साथ ऐसा होना है, तो आप इसके लिए पहले से अवेयर रहेंगे, है ना। साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट बेटा जी इस समय हो रही होती है। बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी होती है आदमी को इस समय पर कि यार नई नई चीजें ट्राई करूं, फ्रीडम चाहिए, दूर जाना है, कुछ बड़ा करना है, एक्साइटमेंट होती है, एक्सपेरिमेंट करने का नेचर होता है, जिसकी वजह से इस एक्साइटमेंट, इस क्यूरियोसिटी टू एक्सपेरिमेंट की वजह से बेटा बच्चा इस एज में सबसे ज्यादा वल्नरेबल है to try these new drugs. उसको लगता है पता नहीं क्या चीज मिल गई है, ट्राई तो करके देखो यार, एक बारी से तो कुछ नहीं होता। ये एक बारी बेटा जो है ना कि एक बारी करने से कुछ नहीं होता, आप एक बारी करेंगे आपका मन उसको दोबारा करने का करेगा, तिबारा करने का करेगा, क्योंकि आपको एक फेक डोपामीन जैसी फीलिंग आ रही होती है। अब जब वो फीलिंग पहले तीन सिगरेट के कश में आती थी, अब बेटा जी उसी फीलिंग को लेने के लिए फ्यूचर में आपको छह सिगरेट पीनी पड़ेगी, क्योंकि आपकी टॉलरेबिलिटी बढ़ती जा रही है बॉडी की, है ना। जो काम बेटा जी पहले जो फीलिंग किसी पर्सन को एक पेग लेकर अल्कोहल की आती थी, जैसे जैसे वो अल्कोहल अगर रोज पिएगा, अपने रूटीन में लेकर आएगा, तो उसी फीलिंग को अचीव करने के लिए उसको एक ग्लास नहीं, उसको तीन ग्लास पीना पड़ेगा। तो धीरे धीरे आपको नहीं पता चल रहा आपका ड्रग का इंटेक बढ़ता जा रहा है, तो बॉडी में नेगेटिव इंपैक्ट भी बढ़ता जाएगा, है ना जी। यस, तो ये कह रहे हैं इसी एक्सपेरिमेंटेशन की वजह से बेटा जी आदमी अल्कोहल Drugs की तरफ जाता है, ठीक है जी। उसको स्ट्रेस भी होता है इस समय पर, बिल्कुल मानते हैं आपकी एज में स्ट्रेस है, पीयर प्रेशर है, एग्जामिनेशन का टेंशन है, जिसकी वजह से बेटा जी वो इस सब चीजों की तरफ जाता है। टीवी, इंटरनेट इनको प्रमोट भी कर रहा है, कहीं ना कहीं टीवी में भी दिखाया जा रहा है कि जो बंदे कूल हैं वो लोग Drugs करते हैं, the people who are rich they are meant to take drugs, which is not right यार। It should not be associated with the status of society. Drugs आज के समय पर सब कर रहे हैं, चाहे वो बहुत रिच हैं चाहे वो बहुत पुअर हैं। Drugs is not something जो आप लिंक कर सकते हो कि अगर मैं ये करूंगा तो यार मैं अच्छा हूं, या फिर मैं हाई क्लास को बिलोंग करता हूं, अपने आप को सुपीरियर समझूंगा, है ना। जैसे बेटा आज के समय पर डॉक्टर्स पर तो बहुत मूवी बनी, लेकिन ध्यान किस पर गया? कबीर सिंह पे। बहुत कूल डॉक्टर है, है ना, Drugs लेके ऑपरेशन कर दे रहा है। आप समझ रहे हैं कितना रिस्की है, कितना रिस्की है अल्कोहल के इंपैक्ट में किसी की बॉडी पर ऑपरेट कर देना। जिस फीलिंग से आप डॉक्टर बने थे वो सारी फीलिंग्स, मतलब आपने एक प्रण लिया था कि यार मैं सेवा करूंगा, सेवा नहीं तो कम से कम अपनी जॉब ठीक से करूंगा, आप तो अपनी पैसे लेकर भी जॉब ठीक से नहीं कर रहे हैं।
है ना। तो ये मूवीज ने, ये टीवी ने, इस मीडिया ने इसको एक कूल सिंबल दे दिया है, जबकि इट इज हाईली नामाकूल। कूल नहीं है बेटा, ये नामाकूल है, ठीक है जी, यस। <coughs> अब जब आदमी ड्रग लेगा तो अल्टीमेटली मैंने जैसे बताया कि पहले जो आपको अच्छी फीलिंग ड्रग लेके आती थी, फॉर एग्जांपल वो एक ग्लास कंज्यूम करके आती थी, बट धीरे धीरे आपकी टॉलरेंस जो है वो इसकी बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी तो आपको ज्यादा क्वांटिटी में वही सेम फीलिंग को अचीव करने के लिए लेना पड़ेगा, ठीक है जी। तो धीरे धीरे बेटा जी क्या हो जाएगी, एडिक्शन हो जाएगी। जब बेटा जी एडिक्शन हो जाएगी तो बंदा फिर किसी को भी कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है, चोरी करेगा, मम्मी पापा को झूठ बोलेगा, उनसे पैसे निकालेगा, इधर गलत आ, किसी जरूरतमंद से भी चोरी कर सकता है, क्योंकि अब उसे एडिक्शन हो चुकी है। एडिक्शन के लिए फिर तो एवरीथिंग, एवरी उसे समझ नहीं आता what is right and what is wrong, he just feels कि यार मुझे वो ड्रग चाहिए बाय हुक और बाय क्रुक, ठीक है जी। इससे बेटा जी अल्टीमेटली, अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, the child will become part of many bad habits like stealing and like killing someone, या फिर बेटा जी किससे लड़ाई कर लेना, किसी के साथ धोखा कर देना, ठीक है। तो डिपेंडेंसी आ जाएगी। जब किसी चीज पे डिपेंडेंसी आ जाती है और जब आपको वो नहीं मिलता है ना, किसी को आदत हो गई है लेकिन पैसे खत्म हो गए हैं, Drugs कहाँ से लाएं, तो रेस्टलेसनेस होती है ना, पसीने छूटते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं विड्रॉल सिम्टम। कि अगर आपको किसी चीज की एडिक्शन है और आपको वो चीज नहीं मिली तो विड्रॉल सिम्टम आएँगे, जिसमें क्या क्या है, एंग्जाइटी, रेस्टलेसनेस, हाथ कांपेंगे, नोजिया, घबराहट होगी, पसीना आएगा, और वो सारी चीजें ठीक हो जाएँगी जैसे ही तुम्हें ड्रग मिल जाएगा। ये भी आपने कबीर सिंह में देखा, सब दिखाया बेटा उसने, देखा ना ड्रग लेने का क्या नतीजा होता है लास्ट में। Yes, so dependence leads patients to ignore all the social norms and जिसकी वजह से सोसाइटी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। घर में लोग अपनी वाइफ को मार रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं, गलत बिहेवियर कर रहे हैं, many things are associated with this, ठीक है जी। तो अल्टीमेटली बेटा अल्कोहल लेने से होगा क्या, अल्कोहल लेने से सबसे पहले तो आप हुड़दंगबाजी करेंगे, वायलेंस करेंगे, रेकलेस बिहेवियर करेंगे, कंट्रोल नहीं रहता अपने इमोशंस पर, ठीक है जी। जो बच्चे अगर अल्कोहल लेते हैं तो यार स्कूल से एब्सेंट होंगे, पर्सनली वो आपको अजीब दिखेंगे, शेव नहीं करके आएँगे, हाइजीन नहीं फॉलो करेंगे, डिप्रेशन रहेगा, टेंशन रहेगी, उनके रिलेशनशिप्स अपने पेरेंट्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ खराब होते जाएँगे, उनका सोने उठने का सारा हैबिट गड़बड़ हो जाएगा, रात में जाग रहे होंगे, दिन में सो रहे होंगे, ठीक है जी। तो ये सारे बेटा जी हार्मफुल इंपैक्ट्स हैं। अल्टीमेटली अगर मैं बॉडी पे देखूँ तो क्या इंपैक्ट है, देखिए excessive doses of drugs may lead to coma, respiratory failure, heart failure, cerebral haemorrhage, ये सब हो सकता है। और अगर आपने Drugs को अल्कोहल के साथ जोड़ दिया तो, तो यार डेथ हो सकती है। कुछ लोग लेते हैं Drugs के साथ दवाई, मतलब प्रॉपर टेबलेट के साथ अल्कोहल, हाईली हाईली डेंजरस, ठीक है जी।
यस, तो जो लोग बेटा जी Drugs इंजेक्शन के द्वारा लेते हैं, इंट्रावेनस लेते हैं, उनको तो एड्स और हेपेटाइटिस बी होने के भी चांसेस हैं। और बेटा ये दोनों चीजें क्रॉनिक इन्फेक्शन है, जैसा कि हमने देखा था एड्स बेटा जी इन्फेक्टेड नीडल से होता है। तो अगर कोई, अ, चार दोस्त बैठे हैं, ये इंट्रावेनस ड्रग ले रहे हैं, तो ये इंजेक्शन के तो पैसे नहीं होंगे इनके पास, एक ही इंजेक्शन से चारों लोग ले लेंगे, तो उससे भी बेटा एड्स भी हो सकता है अगर एक को है तो। अल्कोहल से बेटा लॉन्ग टर्म इंपैक्ट्स हैं, अल-, शुरू से पढ़ते आ रहे हो, आपका लिवर और आपका नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाएगा। अगर कोई प्रेग्नेंट फीमेल बेटा जी इसको ले रही है, it can damage the morphology of child, इसको बोलते हैं fetal alcohol syndrome, F A S, fetal alcohol syndrome. ठीक है, अल्कोहल की वजह से फीटर, फीटस के जो फिजिकल ग्रोथ हो रही है उसमें कहीं ना कहीं ब्रेक लग जाएगा। और लिवर में बेटा जब हिपैटोसाइट्स खराब होने लगते हैं, लिवर में फाइबर्स आ जाते हैं सेल की जगह, सिरोसिस बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, लिवर सिरोसिस। सुन भी रहे हो कि आपस में ही लगे हुए हो? राम राम भाई सारे ने, कल करना है राम राम, आज नहीं करना है। यस, कल करना है। कुसुम कह रही है ये Drugs मिलती कहाँ है? बेटा ये ये Drugs ढूंढनी नहीं है आपको, मैं इतनी देर से पढ़ा रही हूँ, they are bad, they are bad, they are bad. Class खत्म होने को आइए, कह रहे कहाँ मिलती है, क्या इम्पैक्ट पड़ा? मैंने आपको खरीदने के लिए प्रमोट किया है या ना यूज करने के लिए मोटिवेट किया? एडिक्शन लानी है ना तो कंसिस्टेंसी से लाइए, एडिक्शन लानी है ना तो एनसीईआरटी की लेकर आइए, वो एडिक्शन होनी चाहिए। आपको अंदर से घबराहट होनी चाहिए जिस दिन आप एनसीईआरटी ना खोलें। कितने बच्चे एवरीडे एनसीईआरटी खोलते हैं बताएँ, कितने बच्चे एवरीडे एनसीईआरटी खोलते हैं? अगर किसी चीज का एडिक्शन नहीं लाना है तो अपनी एनसीईआरटी का लेके आओ ना। ऐसी आदत होनी चाहिए कि जिस दिन एनसीईआरटी ना पढ़े उससे अगले दिन यार क्लास लगाने से पहले खाना खाते हुए वॉशरूम जाके कहीं ना कहीं एनसीईआरटी जरूर पढ़ रहे हो। इन सब चीजों के एडिक्शन में बेटा वो बात नहीं है। हमें डॉक्टरों में कबीर सिंह नहीं बनना है। हमें बेटा जी बड़े-बड़े डॉक्टर्स जिन्होंने वैक्सीन्स, अ, इन्वेंट करी, जिन्होंने इतना ट्रीटमेंट किया, कोविड जैसे सिचुएशन में बेटा जी उन्होंने काम किया। आज ना मैं आपके साथ टेलीग्राम पे एक सॉन्ग शेयर करूंगी, that is really beautiful song. Song इसलिए वो बेटा जी एक्चुअल एफर्ट दिखाता है डॉक्टर्स का कि डॉक्टर का लाइफ में क्या इम्पैक्ट है। So being a doctor, being you know from this medical field, knowing all the impacts of these harmful chemicals, alcohol, smoke, nicotine, tobacco, ये सब जानते हुए भी अगर आप ये करते हुए मिलेंगे, पकड़े जाएंगे, तो यार क्या फायदा आपकी पढ़ाई का, है ना, क्या फायदा। आपको तो लोगों को रोकना चाहिए, खुद करोगे अपने आप को तो खराब कर ही रहे हो, बाकियों को तो क्या इलाज करोगे, है ना। फिर क्या एक्सपेक्ट किया जाएगा ऐसे डॉक्टर से।
यस, चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओके, एक और ड्रग के बारे में बेटा बात की गई है यहाँ पर जो कि यूज करते हैं स्पोर्ट्स पर्सन, जैसे कि मैंने आपको बताया ये नारकोटिक एनाल्जेसिक्स यूज करेंगे, एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स यूज करते हैं, ठीक है, डायूरेटिक्स यूज करेंगे एंड सर्टेन हार्मोन्स अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, एनाल्जेसिक पेन किलर ताकि इनको दर्द ना हो, एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स, एनाबॉलिज्म होता है जिससे प्रोटीन सिंथेसिस इनकी बॉडी में बढ़ जाए, स्टेरॉइड्स को यूज करते हैं, हार्मोन्स को यूज करते हैं ताकि इनमें मसल स्ट्रेंथ आ जाए, बल्कि फील हो, स्पेशली बेटा जो, अ, एमएमए वाले और डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाले होते हैं, अग्रेसिव फील करें एंड इनकी एथलेटिक परफॉर्मेंस इंप्रूव हो। लेकिन उनको ये नहीं समझ आ रहा कि ये ड्रग से शायद वो मैच तो जीत जाएंगे बट परमानेंट डिफेक्ट बेटा जी बॉडी में आने के चांसेस हैं। अगर बेटा जी एनाबॉलिक स्टेरॉइड फीमेल ले लेंगी तो टेस्टोस्टेरोन लाइक इफेक्ट आ जाएगा, यानी कि फीमेल के अंदर muscular feature, man like feature, masculinization होने लगेगी, लड़कों की तरह बेटा दाढ़ी आने लगेगी, लड़कों की तरह आवाज होने लगेगी, अग्रेसिव हो जाएगी वो फीमेल, मूड स्विंग्स आएंगे, उसका मेंस्ट्रुअल साइकिल भी डिस्टर्ब हो जाएगा, बॉडी और फेस पे लड़कों के पैटर्न में बेटा जी हेयर आने शुरू हो जाएंगे, क्लिटोरिस एनहांस हो जाएगा और जैसा कि मैंने बताया आवाज भी लड़कों की तरह भारी हो जाएगी। अगर बेटा जी मेल्स ले रहे हैं तो यार एक्ने हो जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है, जब बेटा जी टेस्टोस्टेरोन या इन हार्मोन स्टेरॉइड्स का लेवल बढ़ता है तो एक्ने हो जाते हैं, अग्रेसिव हो जाएगा, मूड स्विंग, डिप्रेशन और बेटा टेस्टिकल का साइज कम हो जाएगा। अगर टेस्टिकल का साइज कम हुआ तो स्पर्म प्रोडक्शन भी कम हो जाएगी। In fact this is one of the major cause of infertility in male. Kidney disorder हो जाएगा, लिवर डिसऑर्डर, लड़कों में गाइनेकोमेस्टिया हो जाएगा। ये देखिए ब्रेस्ट डेवलपमेंट इन मेल्स है, so that is gynaecomastia like situation हो जाएगी। प्रीमेच्योर बॉल्डनेस, जल्दी गंजापन आना शुरू हो जाएगा, प्रोस्टेट ग्लैंड भी बड़ा हो जाएगा and they may be permanent with prolonged use. अगर किसी स्पोर्ट्स पर्सन ने इसको लंबे समय तक अब्यूज किया तो परमानेंट है सारा डैमेज, ठीक है जी। यस, तो मेल फीमेल में facial and body acne, permanent closure of the growth centre of long bones, ठीक है, resulted in the stunted growth, height भी छोटी रह जाएगी, है ना। लॉन्ग बोन्स की एपिफाइजियल प्लेट जो है वो क्लोज हो जाएगी और हाइट भी इनकी इस वजह से क्या रहेगी, छोटी रह जाएगी। तो ये बात होगी बेटा स्पोर्ट्स पर्सन जिसको अब्यूज करते हैं। अब बस आखिरी पार्ट, क्या प्रिवेंशन कैसे करें बताओ, तुम बताओ how to prevent. तुम्हारे से सुनती हूँ, बुक ने तो जो लिख दिया लिख दिया, इतना सब हमें हार्मफुल इंपैक्ट पता चल गया, तो भैया प्रिवेंट करो अब। <coughs> जस्ट अ सेकेंड, यस बताएं, बुक को बिना देखे, बुक को बिना देखे बताएं। हाँ जी, क्या करेंगे? स्लोगन्स, ओके गुड, यस, क्या करेंगे? मोहल्ले में स्लोगन लगाएँगे, अवेयरनेस फैलाएँगे, स्टॉप दिस इन मार्केट। अच्छा, कह रहे हैं मार्केट में बेचना बंद कर दो, अपने आप रुक जाएगा। बेटा बेचना तो बंद, अल्कोहल बहुत स्टेट्स में है इंडिया में, क्या वो चीज़ वहाँ रुक गई? गुजरात में नहीं है, बैन है बिल्कुल, बिहार में बैन है, क्या वहाँ के लोग नहीं करते? तो बेटा किसी और पर ब्लेम करना कि सरकार ने इसको नहीं रोका, उससे बड़ी चीज़ होती है पहले आप अपने गिरेबान में झांके, क्या आप पे कंट्रोल है? आप इसे बैन भी कर देंगे तो भी चीज़ें मिलेंगी। It depends on your, your will power that अगर वो चीज़ आपके सामने भी रखी है तो भी अगर आप उसको ना उठाएँ तब वो बात है। तो सरकार पे मत डालिए। ये Drugs बेटा जी यूज के लिए बने थे, जिसका अब्यूज हो रहा है इस समय पर, है ना? वेरी गुड। हम, अ, एड्स चलाएँगे, एजुकेट करेंगे, सेल्फ कंट्रोल करेंगे, स्ट्राइक करेंगे। सबसे पहली चीज बेटा जी, अगर आप भी इस चीज में इन्वॉल्व है ना, कभी-कभी हो जाती है गलती, हो जाती है, बहुत लोगों से हो जाती है, एक्सेप्ट दैट थिंग कि यार मेरे से गलती हो गई है, आई हैव बिकम एडिक्टेड, अब मुझे छोड़ना है। टेक हेल्प। क्या करें? हेल्प लें। किसकी लें? सबसे पहले हेल्प आपको अपने पेरेंट्स से लेनी चाहिए, क्योंकि ये दोस्तों की वजह से ये गलती हो जाती है। दोस्तों की वजह से ही पीयर प्रेशर में आके आदमी ये चीजें ट्राई करता है और वो ट्रायल कब डिपेंडेंस में कन्वर्ट हो जाता है नहीं पता चलता। So always never hesitate to take help from your elders. आपके पेरेंट्स आपको पहले डांटेंगे बट अल्टीमेटली बेटा वो आपकी मदद करेंगे इसमें से निकलने की। एवरीथिंग कैन बी रिवर्स्ड, आप इस चीज से वापस आ सकते हैं, ठीक है जी। तो सबसे पहली चीज बेटा जी, पीयर प्रेशर को अवॉइड करें कि एक बच्चे ने अगर आपकी क्लास में लिया है दैट डजेंट मीन कि आपको भी लगना है, ये कूल होने का कोई सिंबल नहीं है, ठीक है जी। यस, अपना सारा एनर्जी इस, इस एज में आपको स्टडीज में, स्पोर्ट्स में लगानी चाहिए। दूसरा, एजुकेशन एंड काउंसलिंग, बिल्कुल सब में इस चीज की जो मेडिकल फील्ड के नहीं है और आपको जानते हैं, आप देख रहे हो कि ये गलत कर रहे हैं, आप अपनी नॉलेज बिल्कुल उनको बता सकते हैं। इससे क्या होगा बेटा जी, धीरे धीरे अवेयरनेस फैलेगी। और जब इस एडोलेसेंट एज में बच्चे के पास एनर्जी होती है, मूड स्विंग्स होते हैं, तो इसको हमें चैनलाइज करके स्पोर्ट्स में, रीडिंग में, म्यूजिक में, योगा में लगाना चाहिए। अपने पेरेंट्स से जरूर मदद लें, दोस्तों से, I would say same age के नहीं, बड़े दोस्तों से जरूर आप मदद ले, ले सकते हैं, जो आपसे बड़े हैं वो आपको समझा पाएँगे, ठीक है जी। डेंजर साइन पे बहुत ध्यान दें। कई बार हम नहीं कर रहे होते लेकिन हमारे घर में हमें किसी का बिहेवियर अजीब लगने लगता है, उसके हैबिट्स अजीब हो जाती हैं, उसका मूड अजीब होने लगता है, तो आपको वो सिग्नल्स को पहचानना चाहिए और उसकी मदद करनी चाहिए, उसको हेल्प करनी चाहिए to come out of this, ठीक है। प्रोफेशनल हेल्प लेना भी कोई बुराई नहीं है। अगर किसी को एडिक्शन हो जाती है तो प्रॉपर बेटा जी डी एडिक्शन सेंटर्स हैं जहाँ पर आपको मेडिकली, अ, कुछ मेडिसिन, साथ में योगा, साथ में थेरेपी, रिहैबिलिटेशन की मदद से बेटा जी आपको इन सब चीजों से बाहर निकाला जाता है, डी एडिक्ट किया जाता है। So there is nothing bad in that, ठीक है। हेल्प लेना कभी भी गलत नहीं होता है। पेरेंट्स से हेल्प लीजिए, प्रोफेशनली हेल्प लीजिए, लेकिन सब जानते हुए भी इस जाल में मत फंसे। With this we are done with the whole chapter. हाँ, कम्युनिकेशन इज द की।
यस मेरे बच्चों, कम्युनिकेशन इज द की। तो यहाँ पर बेटा जी हमारा चैप्टर जो है वो समाप्त हो गया, लेकिन आपके लिए तो सरप्राइज है। मैंने बोला आज शिखर बैच की लास्ट क्लास है, आज शिखर बैच की लास्ट क्लास है और क्लास में लाइक नहीं हुए। क्यों नहीं हुए भाई? फटाफट से session को लाइक करो, तभी मैं सरप्राइज बताऊंगी। <laughs> Yes, today is the last class of Shikhar batch. We are revamping this, we are making it little bit more hard. शिखर पर तो हम चढ़कर ही रहेंगे, ये मुझे पता है। कुछ एम से ही, कुछ सोच कर ही मैंने इस बैच का नाम शिखर रखा था, एंड अब जो नाम है वो भी कुछ सोच कर ही रखा है, क्योंकि अब मैं आपके लिए चीजें आसान नहीं, थोड़ी मुश्किल करने वाली हूँ। और मुश्किलों में ही तो बेटा निखर कर आता है आदमी, राइट? तो हम इस मुश्किल चैलेंज को करने वाले हैं कल से। कल से बेटा जी स्टार्ट हो रहा है 75 day hard challenge, chemistry, physics, bio तीनों में, क्योंकि एक सब्जेक्ट तो कुछ नहीं कर सकता ना, only bio can not do anything. Chemistry भी साथ में लेके चलेंगे, फिजिक्स भी साथ में लेके चलेंगे। और बेटा जी सिर्फ पढ़ाई नहीं है उस चैलेंज में, चार चीजें और बताऊंगी, उसके लिए रेडी रहना। Tomorrow there will be live session, तो session को यार लाइक कर दो। और साथ में संडे को आपका, संडे को UNSAT होने वाला है। क्या सबने एनरोल किया इस UNSAT में? मैंने लिंक पिन कराया हुआ है, मैं रोज ये लिंक पिन करा रही हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा एग्जाम है जो नेशनल लेवल पे हर कोचिंग इंस्टीट्यूट का बच्चा देने वाला है। So you can not afford to miss it. Make sure that you are enrolling in it. ये लिंक बेटा जी पिंड है, कहीं आपको कोड दिख जाए तो कोड तो आपको याद है, SEEPLIVE डालना है। संडे को यानी कि एट्थ और फिफ्टींथ दोनों को एग्जाम है, एनरोल कर लिया है तो बहुत बढ़िया है, टेस्ट जरूर देना है, और नहीं किया है तो एनरोल अभी जाकर कर लीजिए। साथ ही बेटा एक्सटेंशन ऑफर चालू हो चुका है, जिसमें प्लस और आइकॉनिक पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सटेंशन मिल रहा है, यानी कि अगर आप सिक्स मंथ्स का Subscription लेते हैं तो टू मंथ्स आपको फ्री मिलता है, ट्वेल्व का लेते हैं तो six month which is very good deal for eleventh class student, and eighteen का लेते हैं तो थ्री मंथ्स का Subscription फ्री मिलता है। लिंक बेटा जी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस एक्सटेंशन को एक्सटेंड करने के लिए एक्चुअली में आपको कोड यूज करना है SEEPLIVE। ओके जी, साथ ही में सुपर थर्टी test series बेटा जी हम स्टार्ट कर रहे हैं six to thirty first October. Live test होंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। Link is given in the description box. Yes मेरे बच्चों, session अगर अच्छा लगा, अगर आप पूरे शिखर बैच में, आज लास्ट डे है, मुझे आज कमेंट्स में कमी नहीं चाहिए। I want each and every student to write जिसने पूरा बैच लगाया है कि yes I was consistent and मैं अगले चैलेंज के लिए तैयार हूं। क्या मैं एक कमेंट आपसे मांग सकती हूँ? Yes, one comment from each and every one जिसने इस बैच को मेरे साथ खत्म किया है, जिसने इस बैच को बेटा जी मेरे साथ खत्म किया है, शिखर बैच को, वो सब बच्चे आज इस पे कमेंट करके जाएंगे कि यार हमारी कंसिस्टेंसी कितनी थी। जब ये शुरू हुआ था शिखर बैच, तब मैंने आपको बताया था consistency is always greater than intensity. हमें कंसिस्टेंट होना है, हमें इंटेंस नहीं होना है। एक दिन आके ओपनिंग नहीं करके जानी है, मैच में पूरा टाइम टिके रहना है। तीन घंटे का मैच है, टिके रहेंगे। दो घंटे, दो साल का मैच है, हम लोग टिके रहेंगे। तो सब बच्चे मुझे कमेंट करके जाएंगे, यहाँ नहीं कमेंट करके जाना। I will personally check all those comments and मैं उस पर हार्ट भी बनाने वाली हूँ। जो जो बच्चा मुझे याद रहेगा कि यार कंसिस्टेंट था। और कल का जो चैलेंज है वो तो आप मिस कर ही नहीं सकते। We are bringing 75 days hard challenge, 75 days hard. <coughs> देखते हैं कौन उस चैलेंज को करता है। So this is me signing off from Shikhar batch. Do comment and like this video. मिलते हैं कल एक नए रंग रूप के साथ। पैकेजिंग अलग हो सकती है लेकिन आपको पढ़ाने का जज्बा, आपके लिए कंटेंट सब कुछ सेम रहेगा, इनफैक्ट बेटर होगा, आपकी बेटरमेंट की तरफ बेटा ये चैलेंज आपको लेकर जाएगा। ठीक है जी, चलो bye guys, take care, thank you so much.